Panchayat Chunav की आज की पहली बड़ी खबर है कि भाजपा ने आज पहले चरण के लिए अपने पंचायत वार्ड उम्मीदवारों की सूची जारी कर दी है, जबकि दूसरी बड़ी बड़ी खबर यह है कि पंचायत चुनावों को लेकर पूरे प्रदेश में प्रशासन की चौकसी बढ़ती जा रही है। एक तरफ शांतिपूर्ण मतदान के लिए हर जिले का प्रशासन अपराध पर लगाम लगाने में जुट गया है, तो दूसरी ही तरफ कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर भी अफसर जमीन पर उतरकर काम कर रहे हैं। और जो तीसरी तस्वीर है वो गोंडा से है, जहां आज पुलिस ने Panchayat Chunav के पहले बड़ी कार्रवाई करते हुए 254 लोगों को गिरफ्तार किया है। वो 254 लोग जिनका आपराधिक रिकॉर्ड रहा है। तो देखिए, त्रिस्तरीय Panchayat Chunav की तैयारियों के मद्देनजर भाजपा ने प्रथम चरण में होने वाले फिलहाल 10 जिलों में जिला पंचायत वार्ड के उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। प्रथम चरण में होने वाले जिला पंचायत सदस्यों के चुनाव के लिए BJP ने गाजियाबाद में 12, सहारनपुर में 49, महोबा में 14, संत कबीर नगर में 30, कन्नौज में 28, झांसी में 24, कानपुर नगर में 32, गोरखपुर के 67, रामपुर जिले के 34 और चित्रकूट जिले के 17 उम्मीदवारों की घोषणा की है। इस दौरान 10 जिलों के कुल 307 जिला पंचायत सदस्यों की उम्मीदवारी का भाजपा ने ऐलान कर दिया है। तो देखिए, त्रिस्तरीय Panchayat Chunav को लेकर तमाम राजनीतिक दल अपनी अपनी तैयारियों का बखान कर चुके हैं और तमाम राजनीतिक दल उत्तर प्रदेश के ये दावा कर चुके हैं कि इन Panchayat Chunav में जीत उनकी पार्टी को ही मिलेगी, क्योंकि ये 2022 से पहले सेमीफाइनल समझा जा रहा है और जहां गांव में जिसकी सरकार बनेगी उसी की सरकार प्रदेश में बनेगी, ऐसा दावा जरूर किया जा रहा है और इसी कड़ी में भाजपा ने पहली लिस्ट जारी की है। और चलिए सीधा आपको ले चलते हैं मेरे सहयोगी अनुभव शुक्ला के पास, जो लखनऊ से हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। अनुभव, देखिए तमाम राजनीतिक पार्टी Panchayat Chunav को लेकर अपने अपने दावे कर रहे हैं और इस कड़ी में भाजपा ने अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी है। क्या लगता है इस लिस्ट को देखकर?
देखिए, बिल्कुल BJP की कल बैठक हुई थी और मैराथन बैठक चली थी। शाम 4:30 बजे कल बैठक शुरू हुई और रात 2:30 बजे वो बैठक खत्म हुई और उसके बाद लिस्ट आज जारी की गई। आज भी एक बैठक हुई क्योंकि कुछ नामों को लेकर माथापच्ची थी, कुछ नामों पर पेच फंसा हुआ था कई जगहों से, क्योंकि पूरे उत्तर प्रदेश में अगर हम जिला पंचायत सदस्यों की बात करें तो 3051 उसके वार्ड हैं और BJP हर एक वार्ड पर अपने कैंडिडेट उतार रही है। इसीलिए ये दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्शन कहा जा रहा है, क्योंकि जो पद हैं, जो यहाँ पर इसमें पद हैं वो सबसे ज़्यादा हैं। और आज जो मंथन हुआ तो पहले BJP ने 10 जिले यानी फर्स्ट फेज में 15 तारीख को जहाँ पर चुनाव है उसके अंतर्गत आने वाले 10 जिलों के जो जिला पंचायत सदस्यों में पार्टी के उम्मीदवार होंगे उनकी लिस्ट जारी की, वो तकरीबन 307 थे।
फिर उसके बाद धीरे धीरे, क्योंकि बैठक चलती रही, उसके बाद अब तक कुल 21 जिलों में तकरीबन 1000 जो पार्टी के उम्मीदवार होंगे उनके नाम पार्टी घोषित कर चुकी है। और हमने जो देखा, देखिए इस लिस्ट में हमने जो देखा उसमें कहीं ना कहीं ये दिख रहा है कि युवाओं पर पार्टी ने फोकस किया है। और जो बात पहले भी कही गई, जो लगातार पार्टी के लोग कह रहे हैं कि किसी भी जो विधायक हो, सांसद हो, उसके परिवार के लोगों को टिकट नहीं दिया जाएगा, और वो चीज़ हमें दिख रही है। इसमें हमने कई ज़िलों की जो लिस्ट देखी तो ये साफ तौर पर पता चल रहा है कि जो कार्यकर्ता है पार्टी का, जिसने पार्टी को यहाँ तक पहुँचाया है, उस पर पार्टी ने भरोसा किया है। दूसरा, युवाओं पर सबसे ज़्यादा दांव पार्टी आजमा रही है। कई नाम ऐसे थे जिनकी उम्र 27 साल है, किसी की 28 साल है, ऐसे युवाओं को पार्टी ने टिकट इस बार दिया है, जिला पंचायत के सदस्यों का उम्मीदवार बनाया है। महिलाओं को भी BJP ने इस बार काफ़ी संख्या में हम कहें तो टिकट जो है वो दिया है। हालांकि बहुत सारी सीटें जो है वो महिलाओं के लिए जो रिजर्व है वहाँ पर तो दिया ही, लेकिन उसके अलावा भी हमें दिख रहा है अलग अलग ज़िलों में, अयोध्या की बात कर लें, गोरखपुर की बात कर लें, हम चाहे सहारनपुर की बात कर लें, गाज़ियाबाद की बात कर लें, चाहे हम बात कर लें तमाम जो और ज़िले हैं सभी जगहों पर, हरदोई की बात कर लें, तो पार्टी ने यही देखा है कि उस ज़िले में हम किसे उतारें, कौन पार्टी के लिए समर्पित कार्यकर्ता है।
जी जी बिल्कुल। अनुभव, देखिए 2022 से पहले अपनी जो तमाम तैयारियां हैं वो पूरी कर लेनी है और जिला पंचायत के जरिए अपने आप को परख भी लेना है।
और
यही वजह है कि तमाम समीकरणों को साधने की कोशिश अब भाजपा भी कर रही है। शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए अनुभव। तो देखिए, पंचायत चुनावों के मद्देनजर पुलिस और प्रशासन पूरी तरह से सक्रिय है। ऐसे में पुलिस की नजर जहां एक तरफ अवैध हथियार माफिया पर है, तो वहीं दूसरी तरफ लाइसेंसी हथियार रखने वालों पर भी नजर रखी जा रही है और हथियार जमा कराने का काम शुरू कर दिया गया है, जिससे Panchayat Chunav निष्पक्ष और शांतिपूर्ण ढंग से कराए जा सके।
15 फरवरी से उत्तर प्रदेश में शुरू होने जा रहे Panchayat Chunav में पुलिस के लिए कानून व्यवस्था को बनाए रखना सबसे बड़ी चुनौती है। इसलिए Panchayat Chunav से पहले पुलिस ने हर जिले में हथियारों को जमा कराने के लिए पूरा जोर लगा दिया है, ताकि Panchayat Chunav की वोटिंग के दिन किसी भी तरह की हिंसा की घटनाओं को रोका जा सके। इसी कड़ी में वाराणसी के हर थाने में बड़ी तादाद में लोगों ने अपने लाइसेंसी हथियार जमा करवा दिए।
आगामी Panchayat Chunav को देखते हुए प्रशासन, पुलिस प्रशासन अपने तरफ से जो है लोगों को बाउंड डाउन कराना, जो शस्त्र हैं जिनसे शंका है कि वो शस्त्र जो है दुरुपयोग हो सकता है उन शस्त्रों का, या इस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर कहीं प्रभावित हो सकता है, वैसे लोगों को जिनको बाउंड डाउन कराया उनके शस्त्र भी जमा कराए जा रहे हैं ताकि चुनाव जो है शांतिपूर्वक हम लोग संपन्न करा सकें।
वाराणसी में आज हथियार जमा करवाने का आखिरी दिन था। इसके बावजूद पूरे हथियार जमा न होने के लिए असलों के दुकानदारों ने सरकारी नियम और बैंकों की छुट्टी को बड़ी वजह बताया।
नहीं, लोग तो आ ही रहे हैं हम लोग के पास, मगर हम लोग दुकानदारों के साथ एक समस्या है कि जो शासन का एक आदेश आया था कि बगैर चालान के 100 रुपये का ट्रेजरी चालान के आप लोग ना जमा करें, वो आदेश हमको भी आया था, थाने में भी आया था। हम दुकानदार जितने भी हैं बगैर चालान के नहीं जमा कर रहे हैं, क्योंकि लगातार इधर होली के बाद जो है बैंक बंद चल रहे हैं।
वाराणसी में Panchayat Chunav के दूसरे चरण में मतदान होना है, जिसके पहले प्रशासन ने पूरे जिले में सभी लाइसेंसी हथियारों को जमा करवाने का अभियान छेड़ रखा है। वाराणसी के ग्रामीण इलाकों में करीब 4,500 लाइसेंसी हथियार हैं, जिनमें से 3,500 असले जमा हो चुके हैं। लेकिन मतदान से पहले प्रशासन और पुलिस बाकी बचे हथियारों को भी जल्द से जल्द अपने कब्जे में लेने में लगी हुई है।
वाराणसी में जो ग्रामीण थाने हैं उन पे 4,500 करीब लाइसेंसेज हैं और 4,500 में हमारे 3,500 के आसपास लाइसेंस जमा हो चुके हैं। इसमें ऑनरेबल हाई कोर्ट के निर्देश से कमेटी भी बनाई गई है कि जो एग्जम्पशन चाहते हैं, जो सरकारी नौकरी के लोग हैं या बैंक के गार्ड तरीके के लोग हैं या अन्य प्रकार के जिनको लाइफ का खतरा है, वो एग्जम्पशन भी करा सकते हैं।
हथियारों के अलावा जिला प्रशासन ने Panchayat Chunav के दौरान शराब के कारोबार पर भी निगरानी सख्त कर दी है, ताकि चुनावों के दौरान वोटर्स को प्रभावित करने के लिए न तो शराब बांटी जा सके और न ही Panchayat Chunav के बयार में अवैध और जहरीली शराब के कारोबार को पनपने का मौका मिले। वाराणसी से ABP Ganga के लिए नीतीश कुमार पांडे की रिपोर्ट।
गाजियाबाद में त्रिस्तरीय Panchayat Chunav के लिए कल यानी शनिवार से नामांकन की प्रक्रिया शुरू होने जा रही है, जिसके लिए प्रशासन ने सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं। 3 अप्रैल से गाजियाबाद के सभी ब्लॉकों पर प्रत्याशी अपना नामांकन दाखिल करेंगे, जिसके लिए पुलिस ने नामांकन केंद्र पर सुरक्षा के कड़े बंदोबस्त किए हैं। Panchayat Chunav के लिए गाजियाबाद में 311 मतदान केंद्र और 958 बूथ बनाए गए हैं और जिले को 21 जोन में बांटा गया है। 21 जोन में 78 सेक्टर बनाए गए हैं। जिले में 57 बूथ संवेदनशील, 114 बूथ अति संवेदनशील और 132 सबसे ज्यादा संवेदनशील घोषित किए गए हैं। Panchayat Chunav में 3832 कर्मचारियों की ड्यूटी लगाई गई है, जबकि 20% स्टाफ को रिजर्व श्रेणी में रखा गया है। तो गाजियाबाद में किस तरीके की तैयारी है, इसे जानने के लिए सीधा रुख करेंगे मेरे सहयोगी शक्ति का, जो इस वक्त लाइव हमारे साथ जुड़ गए हैं। शक्ति, देखिए कल से नामांकन प्रक्रिया शुरू हो रही है गाजियाबाद में, क्या कुछ तैयारी प्रशासन की तरफ से फिलहाल नजर आ रही है?
तो देखिए, अगर गाजियाबाद की तैयारियों की बात करें तो गाजियाबाद के जो प्रशासनिक अधिकारी हैं उनका ये कहना है कि जो तैयारी है वो पूरी कर ली गई है। और गाजियाबाद को 78 जोन में बांटा गया है और 21 सेक्टर मजिस्ट्रेट जो यहाँ पर लगाए गए हैं। वहीं अगर गाजियाबाद की बात करें तो गाजियाबाद में अगर जिला पंचायत सदस्यों की बात करें तो यहाँ पर 14 जिला पंचायत सदस्य हैं, 4 यहाँ पर टोटल ब्लॉक हैं और 161 ग्राम पंचायत यहाँ पर है जिन पर चुनाव होना है। अगर बात करें कल से नामांकन की तो 2 दिन का ये नामांकन होने वाला है लगातार। अगर फोर्सेस की बात करें तो गाजियाबाद का, अगर मेरठ मंडल की बात करें तो गाजियाबाद में प्रथम चरण में ये इलेक्शन होने वाला है, जिसको लेकर तैयारी पूरी की गई है और जो गाजियाबाद के पास के जिलों से भी यहाँ।
बिल्कुल, देखिए शक्ति से जरूर बीच में संपर्क टूट गया है, लेकिन जिस तरीके से मेरे सहयोगी जानकारी दे रहे थे कि प्रशासन ने अपनी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं, क्योंकि कल से नामांकन की प्रक्रिया गाजियाबाद में शुरू होने जा रही है, पहले चरण के लिए शुरू होने जा रही है। शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए शक्ति। बढ़ेंगे आगे। Panchayat Chunav के लिए शासन और प्रशासन का सबसे ज्यादा जोर मतदान के दौरान हिंसा और बवाल की घटनाओं को रोकने पर है। इसी के लिए आज शामली में जिलाधिकारी जसजीत कौर और एसपी सुकृति माधव ने थाना भवन इलाके के एक थाने में बैठक बुलाई, जिसमें दोनों अफसरों ने लोगों को साफ निर्देश दिए हैं कि Panchayat Chunav की पूरी प्रक्रिया के दौरान अगर किसी ने भी उपद्रव या गड़बड़ी करने की कोशिश की तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
आगे की कार्रवाई उसके द्वारा संपन्न। धन्यवाद। थोड़ा सा अपने दिमाग में रख लें, क्योंकि शक्ति प्रदर्शन से हमेशा इस तरह की संभावना रहती है। हम लोग 24 घंटे अवेलेबल हैं जनता के लिए, तो आप लोग अपनी बात एक बार इलेक्शन रिलेटेड कुछ भी चीजें होती है तो वो जीवन भर उसका पीछा नहीं छोड़ती है। रजिस्टर्स को मेंटेन।
डीएम जसजीत कौर ने सभी प्रत्याशियों को हिदायत दी है कि कोई भी मतदाताओं को लालच ना दे। वहीं एसपी ने कहा है कि गड़बड़ी फैलाने वालों के खिलाफ राष्ट्रीय सुरक्षा कानून यानी एनएसए के तहत भी कार्रवाई की जा सकती है।
तो आगे की कार्रवाई उसके द्वारा संपन्न। धन्यवाद। थोड़ा सा अपने दिमाग में रख लें, क्योंकि शक्ति प्रदर्शन से हमेशा इस तरह की संभावना रहती है। हम लोग 24 घंटे अवेलेबल हैं जनता के लिए, तो आप लोग अपनी बात।
देखिए, आज मेरे और डीएम मैडम के द्वारा यहाँ पर एक जो चुनाव संबंधी है वो मीटिंग की गई, जिसमें कि वर्तमान के जो प्रधान हैं, जो संभावित प्रत्याशी हैं, उनके समर्थक और अन्य जो जिम्मेदार लोग हैं इस क्षेत्र के, उन सब के साथ एक मीटिंग जो है वो की गई है। उसमें उनको चुनाव संबंधी जो भी डायरेक्शंस हैं वो दिए गए हैं, उनको बताया गया है उनको क्या करना है क्या नहीं करना है। उनको ये भी बहुत ही स्पष्ट तरीके से बता दिया गया है कि किसी भी प्रकार से चुनाव संबंधी किसी भी प्रकार की छोटी से छोटी जो गड़बड़ी है वो बिल्कुल बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और प्रशासन और पुलिस बहुत ही सख्त तरीके से इसमें कार्रवाई करेगी।
तो Panchayat Chunav के मद्देनजर एक तरफ जहां जिला प्रशासन ने अराजक तत्वों पर शिकंजा कस रखा है, तो दूसरी तरफ अपराध भी काफी बढ़ गया है। हम आपको तीन तस्वीरें दिखा रहे हैं इस वक्त टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। पहली कानपुर की है, जहां चुनावी रंजिश में गोली चली, जिसमें प्रधान पद की महिला उम्मीदवार का देवर घायल हो गया, जिसे अस्पताल में भर्ती करवाया गया। ये वारदात गदनपुर आहार गांव में हुई। वहीं गोंडा के धानेपुर पुलिस ने चेकिंग के दौरान एक वाहन से 7 लाख रुपए नकद बरामद किए। माना जा रहा है कि पैसा चुनाव पंचायत के मद्देनजर ले जाया जा रहा है। वहीं तीसरी तस्वीर जो है वो मुरादाबाद से सामने आई है, जहां आबकारी विभाग और पुलिस ने संयुक्त अभियान चलाकर नकली शराब बनाने वाली फैक्ट्री का खुलासा किया, साथ ही 2 लोगों को गिरफ्तार भी किया।
Panchayat Chunav को निष्पक्ष और शांतिपूर्ण तरीके से कराने के लिए पुलिस लगातार अपराधियों पर नकेल कसने का काम कर रही है। ऐसे में गोंडा के पुलिस प्रशासन ने एक साथ 250 से ज्यादा अपराधियों पर कार्रवाई का हंटर चलाया है, जिसे देखकर आप भी दंग रह जाएंगे।
एक साथ एक ही जगह पर तैनात सैकड़ों पुलिस वालों की ये तस्वीरें किसी फिल्म की शूटिंग की नहीं, बल्कि गोंडा में अपराधियों के खिलाफ चलाए गए पुलिस के अभियान की है। दरअसल त्रिस्तरीय Panchayat Chunav में शांति व्यवस्था बनाए रखने के मद्देनजर गोंडा पुलिस ने महज 24 घंटों में जोरदार अभियान चलाते हुए जिले के 254 अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया।
जनपद गोंडा में अपराध एवं अपराधियों के खिलाफ जो सघन अभियान चल रहा है, त्रिस्तरीय Panchayat Chunav को देखते हुए उसी के तहत पिछले 24 घंटे के अंदर NBW पुरस्कार घोषित वांछित इन सभी के खिलाफ जो अभियान चला है उसके तहत 254 व्यक्तियों की गिरफ्तारी हुई है।
Panchayat Chunav को देखते हुए गोंडा पुलिस की इस सबसे बड़ी कार्रवाई में गिरफ्तार 254 बदमाशों में शराब माफिया, अवैध हथियारों का व्यापार करने वाले गैंग, आर्म्स एक्ट के आरोपी समेत अलग अलग मामलों में वांछित अपराधी शामिल हैं। लेकिन Panchayat Chunav के दौरान जिले में किसी भी तरह की गड़बड़ी को रोकने और बवाल पर लगाम लगाने के लिए पुलिस ने इन सभी बदमाशों को गिरफ्तार कर लिया।
इसमें 68 वारंटी अभियुक्त हैं, शस्त्र अधिनियम में 21 अभियुक्त हैं, वांछित अभियुक्त विभिन्न धाराओं में 12 है, आबकारी अधिनियम जो शराब के खिलाफ अभियान चल रहा है उसमें 32 लोगों को गिरफ्तार किया गया है एवं अन्य निरोधात्मक कार्रवाई है उसके तहत 121 व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है।
गोंडा पुलिस की इस बड़ी कार्रवाई के बाद उम्मीद जताई जा रही है कि अब Panchayat Chunav के दौरान मतदान के दिन जिले में किसी भी तरह की अप्रिय घटना सामने नहीं आएगी। गोंडा से ABP Ganga के लिए कृष्णा की रिपोर्ट।
पंचायत चुनावों में इस बार जौनपुर से जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ने के लिए पूर्व मिस इंडिया रनर अप रही दीक्षा सिंह भी मैदान में कूद पड़ी हैं। दीक्षा सिंह ने जौनपुर के वार्ड नंबर 26 बक्शा से जिला पंचायत सदस्य के चुनाव के लिए नामांकन पत्र खरीदा है। 2015 में दीक्षा सिंह ने मिस इंडिया प्रतियोगिता में भाग लिया था, लेकिन अब 5 साल बाद दीक्षा सिंह राजनीति में अपना भाग्य आजमाने जा रही हैं। अपने इस फैसले पर क्या कहना था दीक्षा सिंह का, आप खुद ही सुनिए।
मैं 2015 में मिस इंडिया किया था, फेमिना मिस इंडिया मैं रनर अप रह चुकी हूँ। और उसके बाद से मैंने एक्टिंग भी करी है, काफ़ी टीवी कमर्शियल्स किए हैं, फिर एक गाना भी किया है, टी सीरीज़ के लिए भी काम किया है और अभी एक वेब सीरीज़ भी करी है जो कुछ टाइम में रिलीज़ हो सकती है।
बात चुनावों की हो और वो भी यूपी में, तो उसका अलग ही रंग देखने को मिलता है। एक ऐसा ही रंग देखने को मिल रहा है इटावा में, जहां पंचायत चुनावों में एक ऐसी शख्सियत ताल ठोक रही हैं जिनका अपराध से पुराना नाता रहा। महिला डकैत के तौर पर जानी जाने वाली सुरेखा दिवाकर हथियार छोड़कर लोकतंत्र के पर्व में शामिल हुई हैं और चुनाव लड़ रही हैं। इटावा के बदनपुरा गांव में घर घर जाकर गांव वालों का समर्थन मांग रही इस महिला का नाम है सुरेखा दिवाकर। कुछ साल पहले तक इलाके में पूर्व महिला डकैत के तौर पर पहचानी जाने वाली सुरेखा दिवाकर इस बार Panchayat Chunav में बदनपुरा गांव से प्रधान पद की उम्मीदवार हैं, जो पुराने दिनों को भुलाकर अपनी जिंदगी को नए सिरे से शुरू करना चाहती हैं।
ये देखा था कि हम लोग जंगल में जाते थे, जंगल से फिर गांव रात के समय जाते थे, तो उन लोगों से बोलते थे कि एक ही लोग पर्चा भरेगा, वही खड़ा होगा और अन्यथा कोई खड़ा होगा तो वो अपनी जान से खेल जाएगा। तो वही खड़ा होता था, उसी के सब लोग वोट देते थे।
13 साल की उम्र में इटावा के इसी बदनपुरा गांव में सुरेखा को 1999 में चंबल का कुख्यात सलीम गुर्जर गैंग ने घर से अगवा कर लिया था। बाद में सलीम गुर्जर ने सुरेखा से शादी करके उन्हें अपनी गैंग का सदस्य बना लिया था, लेकिन 2004 में एमपी के भिंड में हुई मुठभेड़ में सुरेखा को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद उन्हें 14 साल तक जेल में गुजारने पड़े। लेकिन अपने जीवन के उस काले अध्याय को भूलकर अब सुरेखा गांव के लिए काम करना चाहती हैं।
ऐसे आया हमने कि सारी जनता को, जैसे हम जाते थे तो कभी हमने किसी से गलत नहीं बोला है। आज के समय ये सोच रहे हैं कि हर लोग हमें मान सम्मान से लड़की बुलाते हैं, बहन कहते हैं, कोई बुआ कहता है। तो हमने सोचा कि चलो अगर ये लोग हमें मान सम्मान देते हैं तो आगे हम जाने कि अभी क्या चाहते हैं ये लोग, और हर लोग हमें मान सम्मान देते हैं, हम भी हर लोगों को मान सम्मान देते हैं।
गुर्जरों की आबादी वाले इस गांव में पूर्व दस्यु सुरेखा का ही परिवार अनुसूचित जाति का है। इसके बावजूद गांव वाले पूर्व डकैत सुरेखा दिवाकर का समर्थन कर रहे हैं।
टाइम का उस टाइम तो गोली जो है बदौलत डराते जो है उनने कही बोले फलाने को देना तो ये हमें वोट देना, लेकिन अब नहीं है।
डकैत गांव में घूमा करते थे।
घूमे और क्या, गांव में सारे दिन रहते थे, सारे दिन दिन। तो हम लोग तो फिर कुबश होके जो है जाए बताते थे ये देते वोट। यहाँ चाहते थे कोई रिश्तेदार है, कोई रहती है, कोई व्यवहारी है, इसलिए जो है वो चाहते थे, उसी को हम लोग चुनते थे।
गांव वाले बताते हैं कि डकैतों के दौर में चंबल के इस गांव में Panchayat Chunav के दौरान बाहुबल के दम पर ही चुनाव में जीत और हार तय होती थी, लेकिन आज इसी गांव में एक पूर्व दस्यु खुद लोकतंत्र में अपनी जगह तलाश रही है, ताकि गांव के विकास के साथ वो भी समाज की मुख्यधारा में शामिल हो सके। इटावा के बदनपुरा गांव से ABP Ganga के लिए मोहम्मद फारिक की रिपोर्ट।